गाए पर हिंदी में निबंद हिंदी ऐसे ओन दकाओ गाए को भारत देश में देवी का दरजा दिया गया है इसलिए दिवाली के दूसरे दिन गोवर्धन पूजा के परमुक अवसर पर गाएों की कई परकार से और विधी विधान से पूजा की जाती है उनको मौर पंखों से सिरंगार करकर तयार किया जाता है गाए शुद्ध और शाकाहरी भोजन करती है यह हरी गास चारा अनाज आदी का सेवन करती है गाए का दूद बहुत ही पोश्टिक होता है यह बिमारों और बच्चों के लिए बेहत उपियोगी आहार माना जाता है इसके अलावा दूद से कई तरह के पकवान बनते हैं दूद से दही, पनीर, मक्खन और घी भी बनता है गाए का गोबर फसलों के लिए सबसे उत्तम खाद है गाए के मरने के बाद उसका चमड़ा, हड्डियां वह सिंग सहित सभी अंग किसी न किसी काम आते हैं गाए का दूद अमरित के समान है इसलिए जिन नवजाद बच्चों की माँ दूद नहीं पिला पाती है उन्हें गाए का दूद पिलाया जाता है गाए का दिल एक मिनट में साट से सत्तर बार धड़कता है आमतोर पर गाए का वजन बारसो पॉन्ड होता है गाए के शरीर का तापमान 38 डिग्री सेल्सियस के करीब होता है एक दिन में एक गाए कम से कम 113 लीटर पानी पी सकती है एक गाए की सूंगने की छमता बहुत ही अच्छी होती है वो छे मिल दूर से ही किसी भी चीज को सूंग सकती है गव माता में 33 करोड देवी देवता निवास करते हैं इसकी सेवा से हमारे पाप नश्ट होते हैं थैंक्स पर वाचिंग रिमेंबर तो सब्सक्राइब झाल